नमस्ते दोस्तों, मैं हूं विराज और आप देख रहे हैं Takniki Vigyaan. दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाला है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ वीडियो को पूरा देखना, आपको बहुत मज़ा आएगा। Trust me, the video is gonna be crazy. So आप हम सभी के पास में दोस्तों smartphones होते हैं, राइट? तो how we charge our smartphones? First, adapter and cables. Uh, normally it's called wired charging. Second, uh, we charge our phones through wireless charging. Okay, but wireless charging में एक कैच है। फिर भी अगर आपके पास कोई भी ऐसा फ़ोन है जो wireless charging को सपोर्ट करता है तो, और अगर आप उसको यूज़ भी कर रहे हो तो आपको पता होगा कि wireless charging में एक डॉक होता है कुछ इस तरीके से। वो डॉक को आपको या तो अपने अडाप्टर के साथ में कनेक्ट करना पड़ेगा और उसको पावर देनी पड़ेगी, और तो और आपको अपने फ़ोन को उस डॉक के ऊपर रखना पड़ेगा, तभी आपका फ़ोन जो है वो चार्ज हो पाएगा। Okay, am I clear? So still wireless charging ये है, लेकिन कंप्लीट wireless charging तो ये नहीं है, ये बिल्कुल नहीं है, क्योंकि आपको अपना फ़ोन डॉक पे रखना है और तो और आपको वो जो डॉक है उसको आपको कनेक्ट करके रखना है, आपको उसको पावर देते रहना है उस डॉक को। ओके, तो wireless charging कुछ तरीके से है भी और कुछ तरीके से नहीं भी है। So that's why Xiaomi comes in the picture. अब आप दोस्तों, आप सोच के देखो कि आप अपने रूम में एंटर कर रहे हो और जैसे ही आप अपने रूम में या ऑफिस में कहीं पे भी आप एंटर करते हो और आपको फ़ोन कहीं पे भी रखना नहीं है, कोई भी डॉक पे नहीं रखना है, फ़ोन जस्ट आपके हाथ में है और वो ऑटोमेटिकली चार्ज होना स्टार्ट कर देगा। How crazy is that? और Xiaomi ने ये करके दिखाया, आ, लेकिन अभी ये नॉर्मल कंज्यूमर्स के लिए आउट नहीं किया गया है, लेकिन फिर भी आ, उन्होंने शोकेस किया है कि ये टेक्नोलॉजी किस तरह से काम करती है। तो चलिए अब मैं आपको समझाता हूँ कि ये काम किस तरीके से करता है। तो सबसे पहले आप यहाँ पर जो एक Xiaomi ने एक पूरा बॉक्स बॉक्स या फिर टावर, Xiaomi पर्सनली इसे चार्जिंग पाइल कहता है, लेकिन हम इसे बॉक्स बोलेंगे या फिर टावर बोलेंगे, चार्जिंग टावर। तो आप देख सकते हो कि जो चार्जिंग टावर है वहाँ से ये आपका फ़ोन चार्ज कर रहा है। तो अब वो किस तरीके से कर रहा है वो मैं आपको समझाता हूँ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं चार्जिंग टावर की। तो यहाँ पर दोस्तों पाँच फेस इंटरफेरेंस एंटीनाज लगे हुए हैं। ये पर्सनली ये पाँचों फेस इंटरफेरेंस एंटीनाज ये काम करते हैं जो आ, कि आप रूम में कौन सी जगह पे हो और आपका स्मार्टफोन जो है वो कहाँ पे है, मतलब कि ये डिटेक्ट करेगा आ, आपके स्मार्टफोन की लोकेशन को, और जिसे ही इसे लोकेशन मिल जाएगी तो आ, ये मिलीमीटर वेव्स जो कि हम 5G technology में यूज़ करने वाले हैं इस बार, आ, ये वही same technology millimetre wide waves के ज़रिए इलेक्ट्रिक सिग्नल्स भेजेगा, एमिट करेगा एक बीम फॉर्म के रूप में आपके फ़ोन तक। अब दोस्तों, अब हम चलते हैं फ़ोन की तरफ। तो आपका जो फ़ोन है उसमें आ, मैं आपको पहले एक बात बता देता हूँ कि हमारे जो एग्जिस्टिंग फ़ोन्स है, जो मेरे पास है, जो आपके पास है, वो इस टेक्नोलॉजी को सपोर्ट नहीं करेंगे। आ, इसके लिए Xiaomi ने अलग से फ़ोन्स बनाए हैं जो यहाँ पर टेस्टिंग करने के लिए यूज़ किए गए हैं। तो यहाँ पर दो अलग-अलग एंटीनाज रखे गए हैं। पहला जो एंटीना है वो है बीकन एंटीना, और तो और दूसरे 14 एंटीनाज के एक एरे है जो रिसीविंग एंटीनाज की तरह वर्क करते हैं आपके फ़ोन में। तो ये दोनों ही आपके फ़ोन्स में लगे हुए हैं। अब ये काम कैसे करेंगे तो ये मैं आपको बताता हूँ। तो जो बीकन एंटीना है जो आपके फ़ोन में लगा होगा वो चार्जिंग पाइल, चार्जिंग टावर के साथ में कनेक्ट करेगा और उसको बताएगा कि आपका लोकेशन एग्जैक्टली पूरे रूम में किस जगह पे है। तो बीकन एंटीना से आपकी जो लोकेशन है वो आइडेंटिफाई की जाएगी। अब जो चार्जिंग टावर में जो 144 एंटीनाज है, 144 एंटीनाज का पूरा एरे है चार्जिंग टावर में, वो मिलीमीटर वाइड वेव्स जो है वो ट्रांसमिट करेगा एक बीम फॉर्म के रूप में, और ये सिग्नल्स आपके फ़ोन तक पहुंचेंगे। और आपके फ़ोन में जो 14 एंटीनाज हैं जो रिसीविंग एंटीनाज का काम करेंगे प्रॉपरली, और ये सब एंटीनाज जो सिग्नल्स है जो आपको बीम फॉर्म के रूप में मिलेंगे टावर से, उसको कन्वर्ट करेंगे इलेक्ट्रिक एनर्जी में। और यहाँ पर इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए आपके फ़ोन में रेक्टिफायर सर्किट का यूज़ किया जाएगा। तो सोच के देखो कि जो सिग्नल्स हैं जो एमिट हो रहे हैं चार्जिंग टावर से या चार्जिंग पाइल से, वो आपके फ़ोन में रिसीव होंगे और तो और उनको इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट किया जाएगा। और after converting through after converting electric energy आपका जो फ़ोन है वो चार्ज होता रहेगा। तो सोच के देखो कि क्या, कि जो Xiaomi ने क्या इंजीनियरिंग की होगी, आ, किस लेवल पे उनका जो थॉट प्रोसेस है वो चलता होगा। हम सोच भी नहीं सकते ये टेक्नोलॉजी के बारे में। मैंने तो कभी नहीं सोचा था इतना एडवांस लेवल तक। तो वो काम इन्होंने कर दिखाया है। हालांकि ये जो अभी जो चार्जिंग स्टेशन है वो प्रोटोटाइप है सिर्फ, वो कोई एक्चुअल में मार्केट में मिल नहीं रहा है जो आप और हम खरीद ले। लेकिन फिर भी दोस्तों आप यहाँ से एक अनुमान लगा सकते हो कि फ्यूचर में हमारे पास में कैसी कैसी टेक्नोलॉजीज हमें मिलने वाली है। और तो और दोस्तों मैं आपको अगर चार्जिंग स्पीड्स की बात करूँ तो यहाँ पर Xiaomi claim करता है कि ये जो चार्जिंग पाइल है वो आपके फ़ोन को कंटिन्यूअसली फाइव वॉट्स तक की चार्जिंग प्रोवाइड करेगी। और तो और इतना ही नहीं, आप मल्टीपल डिवाइसेस को साइमल्टेनियसली चार्ज भी कर सकते हो। और तो और सभी डिवाइसेस को अप टू फाइव वॉट्स तक ये चार्ज कर पाएगा। तो फाइव वॉट्स वैसे इतना बुरा भी नहीं है दोस्तों, क्योंकि अगर आप सोच के देखो तो जो प्रीवियस ईयर की जो आईफोन सीरीज़ थी, आईफोन 11 सीरीज़, तो वहाँ पे एप्पल फाइव वॉट का चार्जर बॉक्स में इंक्लूड करके देता था। तो आप सोच के देखो कि फाइव वॉट की चार्जिंग तो हवा में है यहाँ पे। आ, आप ऐसा ही कुछ सोच सकते हो, क्योंकि चार्जिंग जो है वहाँ आपको कोई केबल नहीं लगानी है, कहीं पे डॉक पे रखना भी नहीं है अपने फ़ोन को, आपका फ़ोन हवा में ही चार्ज हो रहा है। तो ये ये कितना क्रेजी है, आप सोच के देखो एक बार, क्या मज़ा आ जाएगा जब ये टेक्नोलॉजी हमारे पास में आ जाएगी, हम इसको एक्चुअल में यूज़ करने लगेंगे। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है दोस्तों। आपको क्या लगता है बताओ मुझे नीचे कमेंट्स में। और क्या आप चाहोगे कि आपको कभी इस तरह की टेक्नोलॉजी यूज़ करने का मौका मिले, और मौका मिलेगा तो आपका जो रिएक्शन है वो किस तरह से रहेगा जब आप एक्चुअल में इस टेक्नोलॉजी को यूज़ करोगे। आपके जो एक्सपीरियंस है, जो भी आप सोच रहे हो इसके बारे में, वो आप मुझे नीचे कमेंट्स करके ज़रूर बता सकते हो। और तो और दोस्तों रही बात यहाँ पर जो वेस्टेज की, तो अगर आप वायरलेस चार्ज करते हो, मैंने जैसे बोला आपको डॉक पे रख के, तो वहाँ पर भी ब्रांड्स क्लेम करते हैं कि आपको fifteen watt, twenty watt, thirty watt, fifty watt की वायरलेस चार्जिंग मिलेगी। लेकिन फिर भी दोस्तों यहाँ पर कोई कनेक्शन नहीं है, तो थोड़ी बहुत जो चार्ज है वो वेस्ट हो ही जाती है, आपको जो पूरा ट्रांसफॉर्मेशन है वो देखने को नहीं मिलता। अगर 50 वॉट क्लेम किया है तो आपको पूरे 50 वॉट्स तो डेफिनेटली नहीं मिलेंगे। लेकिन फिर भी दोस्तों आपका जो कनेक्शन होता है, जो दूरी होती है वो डिफाइन होती है वायरलेस चार्जर में। लेकिन यहाँ पर जो चार्जिंग पाइल है वहाँ से आप कितनी दूर हो वो तो डिफाइन भी नहीं है। तो डेफिनेटली दोस्तों यहाँ पर ड्रॉबैक्स हो सकते हैं इसके। मे बी फाइव वॉट्स आपको कंप्लीट चार्जिंग सॉल्यूशन जो है वो प्रोवाइड ना कर पाए, लेकिन फिर भी ये बहुत अमेजिंग है। और तो और फ्यूचर में हमें यहाँ पर भी इम्प्रूवमेंट्स डेफिनेटली देखने को मिल जाएंगे। तो ये काफ़ी एक इंटरेस्टिंग टेक्नोलॉजी थी जो मुझे लगा, जो मुझे आपके साथ शेयर करनी चाहिए। तो इसलिए मैंने सोचा कि आपको बता दूं कि Xiaomi ने इस इस तरह से एक नया पेटेंट हमें शो किया है, एक नया प्रोडक्ट शोकेस किया है। तो बताइए दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा, और तो और अगर वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर से कर देना। जय हिंद।